सो गाइस अगर आपका बजट है सात से आठ हज़ार रुपये और उसमें आप एक बेस्ट स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए परफेक्ट है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैंने बेस्ट फाइव स्मार्टफोन को ऐड करा है जिनके अंदर आपको डिसेंट लेवल के फीचर्स मिल जाते हैं, यानी आपकी नीड के अकॉर्डिंग डिसेंट स्मार्टफोन है। अगर आप गेमिंग के लिए स्मार्टफोन लेना चाहते हैं या फिर एक बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन लेना चाहते हैं या बड़ी रैम और स्टोरेज वाला स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर आपको बेस्ट स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे। तो भाई यहाँ पर मैं नंबर फाइव से स्टार्ट करूँगा, धीरे धीरे नंबर वन तक जाने वाला हूँ, जो कि रैंकिंग वाइज स्मार्टफोन है। तो सभी स्मार्टफोन की अपनी एक अलग पहचान है, तो आप अपने बजट के अकॉर्डिंग स्मार्टफोन बाई कर सकते हैं। और वीडियो के लास्ट में बताऊंगा कि किसी यूजर को कौन सा स्मार्टफोन बाई करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस यहाँ पर आपका जो पांचवें नंबर वाला स्मार्टफोन है वो है Redmi A1+ काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है, डिज़ाइन वगैरह यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। एंड भाई यहाँ पर आपको ये बैक में प्लास्टिक बॉडी मिलती है। एंड ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड ट्वेल्व पर रन करता है। एंड भाई nine point nine M M की थिकनेस है, यानी काफ़ी एवरेज सा स्मार्टफोन है। 192 ग्राम का ये स्मार्टफोन है। इसके अलावा डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो भाई 6.52 इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले जो कि एक वाटर ड्रॉप नॉच के साथ देखने को मिलती है। एंड इसी के साथ आपको मिलता है सिक्सटी हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले है एंड वन ट्वेंटी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट है। तो ओवरऑल डिस्प्ले की क्वालिटी ओके है, फोर हंड्रेड नीट्स की पीक ब्राइटनेस है, डिस्प्ले की क्वालिटी ओके है। एंड इसके अलावा कैमरा सेटअप के बारे में बात करते हैं। बैक में डुअल कैमरे का सेटअप है जिसमें मेन कैमरा 8 मेगापिक्सल का है, 5 मेगापिक्सल की सेल्फी है। तो बैक कैमरे से 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं थर्टी एफ पी एस पे। तो वही कैमरा क्वालिटी यहाँ पर आपको ओके देखने को मिलती है। एंड इसकी परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं। मीडियाटेक का हेलो ई ट्वेंटी टू वाला चिपसेट है, तो यहाँ पर आप डेली यूज़ के लिए स्मार्टफोन बेस्ट रहेगा, हैवी गेमिंग नहीं कर पाएंगे। ट्रिपल कार्ड स्लॉट है, यानी दो सिम लगा सकते हैं और एक अलग से एस डी का लगा पाएंगे। एंड यहाँ पर पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, टेन वोल्ट का चार्जर मिल जाता है। इसके अलावा इसकी प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं तो भाई यहाँ पर आपको सिक्योरिटी के लिए रियर फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाता है। एंड भाई यहाँ पर आपको two G B RAM thirty two G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको मिल जाती है साढ़े सात हज़ार रुपये के अंदर। और बैंक वगैरह ऑफर लगाओगे तो सात हज़ार रुपये के अंदर आपको ये स्मार्टफोन पड़ जाता है। तो आप इस स्मार्टफोन को भी चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइस यहाँ पर आपका जो चौथे नंबर वाला स्मार्टफोन है वो है lava x three. काफ़ी रिसेंटली लॉन्च हुआ, काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है, डिज़ाइन वगैरह यहाँ पर आपको अच्छी मिल जाती है। भाई इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड ट्वेल्व पर रन करता है। एंड भाई नाइन पॉइंट टू एम एम की थिकनेस है, यानी थिक स्मार्टफोन है। एंड दो सौ दस ग्राम का ये स्मार्टफोन है, यानी पिछले स्मार्टफोन से थोड़ा भारी स्मार्टफोन है। एंड इसके अलावा डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं, 6.5 इंचेस की एच डी प्लस डिस्प्ले जो कि एक I P L C D panel है। इसके साथ आपको नॉर्मल सिक्सटी हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले मिल जाता है, वाटर ड्रॉप नॉच के साथ है। एंड कैमरा सेटअप के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको बैक में डुअल कैमरे का सेटअप है, जिसमें मेन कैमरा एट मेगापिक्सल का, फाइव मेगापिक्सल की सेल्फी है। तो इसके बैक कैमरे से आप टेन एटी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं तो मीडियाटेक का हेलो ई ट्वेंटी टू वाला प्रोसेसर मिल जाता है, यानी डेली यूज़ के लिए स्मार्टफोन अच्छा रहेगा। एंड इसके अलावा यहाँ पर हाइब्रिड सिम स्लॉट है, यानी एक सिम लगा सकते हैं या फिर एक से अलग से एच डी का लगा पाएंगे। इसके अलावा चार हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है। अब भाई पाँच हज़ार एम एच की बैटरी भी नहीं है इस स्मार्टफोन के अंदर।
इसके अलावा इसकी सिक्योरिटी के बारे में बात करते हैं तो रियर फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाता है। प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं तो भाई three G B RAM thirty two G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको मिल जाती है सात हज़ार रुपये के अंदर आप इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइस अगर आप एक इंडियन ब्रांड वाला स्मार्टफोन लेना चाहते हैं, क्लीन एंड्रॉइड एक्सपीरियंस वाला स्मार्टफोन लेना चाहते हैं बिना ब्लोटवेयर के, तो ये स्मार्टफोन आपके लिए परफेक्ट रहेगा। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पे आपके अगले स्मार्टफोन की तरफ बढ़ते हैं। सो गाइस यहाँ पे आपका जो तीसरे नंबर वाला स्मार्टफोन है वो है infinix hot 12 play। तो गाइस इस स्मार्टफोन के मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो डिजाइन वगैरह यहाँ पे आपको अच्छी है, बैक में प्लास्टिक बॉडी है एंड ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 11 पर रन करता है एंड 8.9 mm की थिकनेस है, यानी 209 ग्राम का ये स्मार्टफोन है। एंड वही डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो 6.82 इंचेस की एच डी प्लस डिस्प्ले, जिसके साथ आपको मिलता है 90 हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले, पंच होल कटआउट के साथ देखने को मिलती है एंड 180 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी डिसेंट है एंड यहाँ पर आपको बैक में डुअल कैमरे का सेटअप है, जिसमें मेन कैमरा तेरह मेगापिक्सल का है और 8 मेगापिक्सल की सेल्फी है। बैक कैमरे से 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं थर्टी एफ पी एस पे। तो ये कैमरा क्वालिटी यहाँ पर आपको अच्छी मिल जाती है। एंड यहाँ पर परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं तो भाई यूनिसॉक का टी सिक्स वन जीरो वाला प्रोसेसर मिल जाता है, यानी डेली यूज़ के लिए स्मार्टफोन बेस्ट रहेगा और गेमिंग वगैरह भी आप इस स्मार्टफोन में कर पाएंगे। एंड भाई यहाँ पर आप थ्री जी बी की वर्चुअल रैम ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा ट्रिपल कार्ड स्लॉट है, यानी दो सिम लगा सकते हैं और एक अलग से एस डी कार्ड लगा सकते हैं। एंड इसके अलावा बैटरी के बारे में बात करते हैं, छह हज़ार एम एच की बैटरी है, अठारह वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। अब भाई सिक्योरिटी के बारे में बात करते हैं तो भाई यहाँ पर आपको मिलता है रियर फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाता है। अब इसकी प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं तो भाई four G B RAM sixty four G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको मिल जाती है भाई साढ़े आठ हज़ार रुपये के अंदर। बट भाई बैंक वगैरह ऑफर लगाते हो, अभी सेल चलने वाली है और सेल चली हुई है अभी के टाइम पे, तो ये स्मार्टफोन आपको साढ़े सात हज़ार रुपये के अंदर पड़ जाएगा। तो भाई यहाँ पर आपको टोटल सात जी बी की रैम देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और गेमिंग वगैरह भी आप इस स्मार्टफोन में कर पाएंगे। अगर गेमिंग के लिए बेस्ट स्मार्टफोन हो सकता है आपके लिए, तो आप इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइस यहाँ पर आपका जो सेकंड नंबर वाला स्मार्टफोन है वो है tecno spark 9। काफ़ी डिसेंट स्मार्टफोन है। तो गाइस डिज़ाइन वगैरह काफ़ी अच्छी होती है टेक्नो के स्मार्टफोन के अंदर। एंड भाई यहाँ पर आपको बैक में प्लास्टिक बॉडी मिल जाती है। एंड ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 12 पर रन करता है एंड eight point nine five M M की थिकनेस है, यानी काफ़ी एवरेज सा स्मार्टफोन है। डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो 6.6 इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले, जो कि एक I P L C D panel है, जिसके साथ आपको मिलता है 90 हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले है, वाटर ड्रॉप नॉच के साथ है। तो ओवरऑल डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी है। एंड भाई यहाँ पे कैमरा सेटअप के बारे में बात करते हैं, बैक में डुअल कैमरे का सेटअप है, जिसमें मेन कैमरा 13 मेगापिक्सल का है, 8 मेगापिक्सल की सेल्फी है, 720p में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो कैमरा क्वालिटी ओके टाइप यहाँ पर आपको मिलती है। एंड इसकी परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं, मीडियाटेक का हेलो जी थर्टी सेवन वाला प्रोसेसर है, तो यहाँ पे आप काफ़ी अच्छी लेवल की गेमिंग कर पाएंगे। डेली यूज़ के लिए स्मार्टफोन बेस्ट रहेगा, मल्टीटास्किंग आप इस स्मार्टफोन में कर सकते हैं। एंड इसके अलावा थ्री जी बी की वर्चुअल रैम भी आप इस स्मार्टफोन के अंदर ऐड कर पाएंगे।
इसके अलावा ट्रिपल कार्ड स्लॉट है, यानी दो सिम लगा सकते हैं और एक अलग से एसडी कार्ड लगा सकते हैं। इसके अलावा पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है। अब भाई सिक्योरिटी के बारे में बात करते हैं। रियर फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट है जो कि इंस्टेंट वर्क करता है। अब भाई इसकी प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं तो four G B RAM sixty four G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको मिल जाती है आठ हज़ार रुपये के अंदर। और अमेज़न पर ये स्मार्टफोन अभी आपको साढ़े छः से सात हज़ार रुपये के अंदर मिल जाएगा। और यहाँ पे भी आपको सात जी बी की रैम मिल जाती है, यानी फोर जी बी रैम और थ्री जी बी की वर्चुअल रैम ऐड कर पाएंगे तो सात जी बी की रैम मिल जाती है। तो अगर आप टेक्नो की तरफ से एक बेस्ट स्मार्टफोन लेना चाहते हैं, यानी अच्छा कैमरा सेटअप हो, तो आप इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइस, यहाँ पर आपका जो पहले नंबर वाला स्मार्टफोन है वो स्मार्टफोन उन यूजर्स के लिए जिनको अगर आप चाहिए एक ऑलराउंडर सा स्मार्टफोन, यानी बेस्ट कैमरा हो और अच्छा खासा पावरफुल चिपसेट हो, इसके अलावा डिस्प्ले काफ़ी डिसेंट हो, तो आप इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक और प्लस पॉइंट मिलता है, यानी एक क्लीन एंड्रॉइड एक्सपीरियंस वाला स्मार्टफोन मिल जाता है। तो जो है कि moto e40 decent smartphone है। तो भाई यहाँ पर आपको बैक में प्लास्टिक बॉडी मिल जाती है। एंड ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 11 पर रन करता है, नाइन पॉइंट वन एम एम की थिकनेस है एंड वन नाइन्टी एट ग्राम का ये स्मार्टफोन है। डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो 6.5 इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले, जो कि एक I P L C D panel है, जिसके साथ आपको मिलता है नाइन्टी हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले है, पंच होल कटआउट के साथ देखने को मिलती है। ओवरऑल डिस्प्ले की क्वालिटी डिसेंट है, इस प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छी डिस्प्ले मिल जाती है। कैमरा सेटअप के बारे में बात करते हैं तो बैक में ट्रिपल कैमरे का सेटअप है, जिसमें मेन कैमरा 48 मेगापिक्सल का है, 8 मेगापिक्सल की सेल्फी है। बैक कैमरे से आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं 30 एफ पी एस पे। तो भाई कैमरा क्वालिटी इस स्मार्टफोन के अंदर आपको काफ़ी डिसेंट देखने को मिलती है। और इस जितने भी मैं स्मार्टफोन बताएं इस लिस्ट के अंदर, उन सभी में बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन है। तो इसके अलावा यहाँ पर परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं तो यूनिसॉक का टी सेवन जीरो जीरो वाला प्रोसेसर है, यानी काफ़ी पावरफुल चिपसेट है। 40 एफ पी एस तक आप इसमें किसी भी गेम को ईजिली रन कर सकते हैं, तो गेमिंग वगैरह के लिए भी काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। एंड भाई यहाँ पर आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिलता है, यानी दो सिम लगा सकते हैं और एक अलग से एस डी कार्ड लगा पाएंगे। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है। एंड सिक्योरिटी के बारे में बात करते हैं, रियर फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट है जो कि इंस्टेंट वर्क करता है। अब भाई इसकी प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं तो four G B RAM sixty four G B का स्टोरेज है। भाई इसकी प्राइस आपको मिल जाती है आठ हज़ार रुपये के अंदर, बट ये स्मार्टफोन आप, आपको मिल जाता है साढ़े सात हज़ार रुपये के अंदर flipkard पे। तो अभी सेल चली हुई है, तो आप रिसेंटली चेकआउट कर सकते हैं। तो इस ये थे आपके बेस्ट स्मार्टफोन जिनको आप खरीद सकते हैं सात से आठ हज़ार रुपये के बीच के अंदर। तो गाइस अब बात करते हैं कि किसी यूजर को कौन सा स्मार्टफोन बाई करना चाहिए। अगर आपको एक बेस्ट ऑलराउंडर सा स्मार्टफोन चाहिए, यानी गेमिंग करना चाहते हैं, बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन हो, तो मेरे ख्याल से आप ले सकते हैं moto e40, one of the best smartphone है। इन सभी बेस्ट स्मार्टफोन के अंदर आपको ये स्मार्टफोन परफेक्ट रहेगा, तो आप इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। तो आप अपने बजट के अकॉर्डिंग स्मार्टफोन बाय करना और कमेंट में करना कि आपको कौन सा स्मार्टफोन अच्छा लगा। तो चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और आपसे मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर।